Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Punjab and Haryana high court के एक लेटेस्ट Judgement के बारे में, जो कि बात करता है कि क्या एक बार जब माँ-बाप अपने बच्चों को अपनी प्रॉपर्टी से बेदखल कर देते हैं तो किसी बहाने से बच्चे उसमें रहने के अधिकार को मांग सकते हैं या फिर नहीं। Judgement की पीडीएफ कॉपी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो जैसा कि मैंने बताया कि बात हो रही है Punjab and Haryana high court के एक लेटेस्ट Judgement के बारे में, जो कि माता-पिता और वरिष्ठ नागरिकों के भरण पोषण और कल्याण अधिनियम 2007 के तहत एक बेटे और उसकी पत्नी के खिलाफ पिता के कहने पर बेदखली के आदेश को बरकरार रखा। इस मामले में एक पिता ने गिफ्ट के जरिए या फिर दूसरी डीड के जरिए अपने बेटे को उस प्रॉपर्टी में जिसका कि उन दोनों के बीच में डिस्प्यूट चल रहा था, ट्रांसफ़र करने से मना कर दिया था। बेटे ने ये कहकर उस मकान पर अपना दावा किया था कि उसको रेनोवेट कराने में उसने काफ़ी कुछ खर्च किया है, लेकिन कोर्ट ने कहा कि बेटा इस बात पर जोर नहीं दे सकता कि उसने पिता के मकान में रहने का अधिकार है, ये कहकर कि उसने मकान में रेनोवेट करने में खर्चा किया है। कोर्ट ने इस बात पर भी बहुत ज़्यादा जोर दिया कि जब बच्चे अपने माँ-बाप को भाग्य के भरोसे छोड़ देते हैं और अपनी ताकत का इस्तेमाल करके उनके साथ दुखदाई बिहेवियर करते हैं तो माता-पिता की दुनिया पूरी तरह से बिखर जाती है। वो हर तरह से असहाय हो जाते हैं और उनके पास कोर्ट में आने के सिवा और कोई रास्ता नहीं बचता। कोर्ट ने कहा कि हम मानते हैं कि एक जीवन असाधारण चुनौतियों से भरा पड़ा है, लेकिन ऐसे मौके उन लोगों के खिलाफ इस्तेमाल नहीं करने चाहिए जिन्होंने कि आपको पाला पोसा है, क्योंकि बच्चे के जन्म के साथ माँ-बाप सर्वोच्च शक्ति का आनंद लेते हैं और उन्हें धन्यवाद करते हैं। यहाँ पर जस्टिस हरनेक सिंह गिल ने गुरु ग्रंथ साहिब का भी उल्लेख किया और कहा कि बच्चों को माता-पिता को भगवान का रूप मानना चाहिए। मामले की बात करें तो कोर्ट ने एक बेटे और उसकी पत्नी की क्रिमिनल रिट पिटीशन पर सुनवाई की, जिसमें माता-पिता और वरिष्ठ नागरिकों के भरण पोषण और कल्याण अधिनियम 2017 के तहत पिता की ओर से जो आवेदन किया गया था उसको खारिज करने की मांग की गई थी। इस याचिका के तहत याचिकाकर्ता को मकान के बाहर निकालने का आदेश दिया गया था। पिता ने अपने बेटे और बहू को इस आधार पर बेदखल करने की आवेदन किया था कि याचिकाकर्ता उनके और उनकी पत्नी के साथ अच्छा व्यवहार नहीं करते हैं और उन्हें बुनियादी ज़रूरतों से वंचित करते हैं। वे प्रॉपर्टी को भी हथियाना चाहते हैं। उनके इस आवेदन पर थानेसर के सब डिविजनल मजिस्ट्रेट ने कहा कि पिता मकान मालिक हैं और अपनी रिपोर्ट में उन्होंने याचिकाकर्ता को बेदखल करने की सिफारिश की, जिसे कि जिला मजिस्ट्रेट के कार्यालय में भेज दिया गया।
इसी के अनुसरण में डीएम कुरुक्षेत्र ने 17 जुलाई 2019 को एक आदेश के जरिए से याचिकाकर्ता को इस मकान से बेदखल करने का आदेश दे दिया था। लेकिन बेटे के द्वारा ये दावा किया गया कि यह मकान एक संयुक्त हिंदू परिवार की संपत्ति है और इसलिए उन्हें उस मकान से बेदखल नहीं किया जा सकता और उन्होंने उसके रेनोवेट कराने में काफ़ी योगदान भी दिया था। लेकिन कोर्ट ने 2007 के अधिनियम के सेक्शन 23 का उल्लेख करते हुए कहा कि अगर कोई वरिष्ठ नागरिक 2017 के अधिनियम लागू होने के बाद गिफ्ट के रूप में या फिर किसी और डीड के रूप में अपनी प्रॉपर्टी को इस शर्त पर ट्रांसफ़र किया है कि प्रॉपर्टी को पाने वाला उसे बुनियादी और भौतिक आवश्यकताएं देगा, लेकिन वो लोग जब बाद में ऐसी सुविधाएं देने से मना कर देते हैं तब वरिष्ठ नागरिक की ओर से किया गया संपत्ति का ट्रांसफ़र धोखाधड़ी या फिर ज़बरदस्ती या अनुचित प्रभाव से माना जाएगा और उसे वो प्रॉपर्टी वापस देकर इस तरह के ट्रांसफ़र को शून्य घोषित कर दिया जाएगा। कोर्ट ने यह भी क्लियर कर दिया कि इस अधिनियम में बेदखली का प्रोविज़न किया गया है और याचिका को कोई भी योग्यता ना पाते हुए खारिज कर दिया गया। तो फ्रेंड्स, ये था Punjab and Haryana high court का लेटेस्ट Judgement माता पिता और वरिष्ठ नागरिकों के भरण पोषण और कल्याण अधिनियम 2017 के बारे में। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।